महरास्ट में अकोला के रामदास पेट पुलिस थाना अंतरगत आने वाले तिलक मार्क के पास 15 अपरिल 2017 की शाम 5 बचे के दोरान एक 9 वर्षिय किशोरी कच्रा बिन रही थी इसी बीच कॉम्पलेक्स के पास बैठे गोविंद परसराम साखरे ने उसे रुपियो का लालस दे कर कहा कि वहा कॉम्पलेक्स की तीसरी मनजल पर चाए वहाँ पर बैठे दो लड़के तुझे रुपे देंगे रुपियों की लालच में किशोरी के वहां पहसते ही घात लगा कर बैठे शेख मुस्तकीम अब्दुल जाकिर और मुहम्मद मुहसीन मुहम्मद अन्वर कुरेशी ने उसके साथ दुश कर्म किया और फरार हो गए पुलिस ने किशोरी को अस्पताल पहुंचा कर तीनों आरुपियों के खिलाफ विभिन धाराओं के तहत अपराद दर्च किया उक्त अभियोग की सुनवाई प्रथम जिलाव सत्र न्यायाधीश M.I.R.Land के न्यायाले में हुई सरकार पक्ष ने न्यायाले में 11 गवाखों के बयान दर्च करवाए दोनों पक्षों की दलिल सुनने के बाद न्यायाधीश ने आरुपियों को उम्रकैत की सजसुनाई और 50,000 रुपए जुर्माना साथी पिडिता को राज्य सरकार द्वारा 10 लाख रुपए देने के नर्देश भी दिये गए अपोला में जो त्रिमिने शुरी पंप्लेक्स है उसके किसरे माले पे एक गरीब 12 सल की कचरा जमा करने वादी दीग मांगने वादी नड़की के उपर पाश्वी बलात कार हुआ था उस बलात कार में तीन आरोपी पकड़े कहे थे उसमें के मुख्या आरोपी शेग मुस्तकीम इसने बलात कार किया था और वो की पाश्वी बलात कार था और बाकी दू आरोपियों ने गोविंदा साच्डे और मोहसिन मुहमन मोहसिन इसको उस अत्याचार में मदद किया था इसलिए तीनों आरवी कोई को आज कोट ने दोशी पाया है विमित कल्मों की खिलाब के अंदर उसमें सरकार पक्षे के दरब से कुल मिला के वननीस ग्यारा साक्षितारों का बैयान कोट में दर्श कराया गया